Kavya से मिलने के लिए जिद पर अड़ी preeta. Zee TV के लोकप्रिय धारावाहिक kundali bhagya में दिलचस्प ड्रामे की एंट्री हुई है। जैसा कि आप सभी ने पिछले एपिसोड में देखा कि राजवीर सृष्टि से कहता है कि Kavya उसकी बहन है और उसने अपने बहन से वादा किया है कि वह उसके शादी में जाएगा और वह ज़रूर जाएगा। जल्द ही घर पर सृष्टि सभी को बताती है कि जज साहब अपना फैसला सुनाने ही वाले थे कि Kavya ने चोरी का इल्ज़ाम अपने ऊपर लेते हुए कहा कि चोरी उसने किया है। अब आने वाले एपिसोड में आप सभी देखें कि सृष्टि सभी को समझाते हुए कहती है कि उन लूथरा से जितना है उतना दूर रहना ही सही है और वैसे भी मैंने सोच लिया है कि हम मुंबई छोड़ देंगे। हालांकि preeta उसकी बात काटते हुए कहती है कि नहीं, मैं Kavya से बिना मिले नहीं जाऊंगी। राजवीर का मानना है कि Kavya के शादी के बाद ही हम कहीं जाएंगे। preeta भी राजवीर की बात से सहमत होती है। वहीं दूसरी ओर करण और Kavya इस बारे में सोच रहे हैं कि पैसा किसने चुराया है। अब देखना यह दिलचस्प होगा कि क्या करण और Kavya असली चोर को पकड़ पाएंगे। हमें अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं और अधिक अपडेट प्राप्त करने के लिए बने रहे IWMBuzz के साथ।